Hello friends, welcome to ACS your education mentor. Friends, ये सेशन NEET UG के स्टूडेंट्स के लिए है जो अपना एमबीबीएस के लिए और नीट के डिफरेंट अंडर ग्रेजुएट लेवल के एग्ज़ाम्स के लिए अपना एग्ज़ाम देने वाले हैं पाँच मई के लिए। सो लाइक पाँच मई एक ही महीना बीच का बचा है अप्रैल का, मार्च ऑलमोस्ट लाइक फिनिश हो रहा है फ्रेंड्स। सो अब आप लोग के पास अप्रैल ही है और मई में आपका पाँच मई को एग्ज़ाम होगा। फ़िलहाल <clears throat> काफ़ी जो रूमर्स हैं एमबीबीएस का नीट का एग्ज़ाम लेके कि एग्ज़ाम की डेट अभी शफल हो रही है, तो नीट का कोई अभी ऐसे नोटिफिकेशन नहीं आया गवर्नमेंट की तरफ से कि आपका इलेक्शन को लेके कुछ डेट में शफलिंग होगी कि डेट आगे पीछे होगी। इंजीनियरिंग के एग्ज़ाम में ज़रूर हुई है, बट अभी नीट इससे बाहर है। ऐसा कुछ नोटिफिकेशन आता है तो आप लोग को भी पता चल जाएगा। हम भी अपने चैनल के माध्यम से आप लोगों को बिल्कुल टाइम से इंफॉर्मेशन इसके लिए दे देंगे। सो फ्रेंड्स, अभी नीट के एग्ज़ाम से एक महीने पहले कुछ बेसिक पॉइंट्स पे डिस्कशन करते हैं। होपफुली कुछ स्टूडेंट्स को इसमें से कुछ समझने को मिलेगा, कुछ अच्छी चीज़ें समझ में आएंगी कि कैसे अब चीज़ें आगे प्रोसेस होने वाली हैं। काफ़ी स्टूडेंट्स, लगभग पंद्रह लाख से ज़्यादा स्टूडेंट्स है इस बार, आज तक नीट में कभी इतने ज़्यादा स्टूडेंट्स बैठे नहीं हैं इंडिया में। तो अपने लेवल से सभी लोग अपनी तैयारी कर रहे हैं। काफ़ी लोगों ने पहले से तैयारी करके रखी, काफ़ी लोगों का इस टाइम अभी रिवीजन भी हो गया होगा, ऑलमोस्ट एक दो बार कवर कर लिया होगा। काफ़ी लोग अभी भी डिलेमा में हैं, कुछ लोगों ने अभी स्टार्ट किया है। तो हर टाइप का स्टूडेंट है। आप दूसरे स्टूडेंट से कंपटीशन ऐसे मत समझिए कि जैसी आपकी प्रिपरेशन है दूसरा ऐसा कर रहा है, और दूसरे की तरफ आपको बिल्कुल फोकस करना नहीं। जितने टाइम आप, जितना टाइम आप लगाओगे दूसरे के बारे में सोचने में, उतने टाइम के लिए अपने लिए कुछ कर लोगे तो आप बिल्कुल आगे जा सकते हो। तो बाहर की तरफ देखने से सिर्फ डिस्ट्रैक्शन आपको मिलेगा। तो डिस्ट्रैक्शन से दूर रहने के लिए बाहर कोई भी बंदा क्या कर रहा है, कैसे कर रहा है, कैसे पढ़ रहा है, क्या उसका कितना सिलेबस हो गया है, that is not going to help you in your examination hall. But आपने क्या किया इस टाइम में, इससे बिल्कुल आपके ऊपर बहुत फ़र्क पड़ेगा। सो, इससे बिल्कुल भी आपको, बहुत से लोग ये चीज़ बोलना बहुत आसान है बट लाइक इम्प्लीमेंट करना मुश्किल है, बिकॉज जब हम जाते हैं, बाहर रहते हैं मार्केट में, कोचिंग इंस्टीट्यूट्स में, तो लोग हमसे बात करते हैं, शेयर करते हैं अपनी चीज़ें, तो वो चीज़ हम सुनते हैं तो हमारे माइंड में कहीं ना कहीं स्टोर होती है। बट इन सब दूसरा क्या बोल रहा है, तो उससे अगर आपके पास कोई भी निगेटिविटी आ रही है तो उसके ऊपर ज़्यादा ध्यान मत दीजिए, आदत डालिए इस चीज़ की, ये काफ़ी ज़्यादा आपको इफेक्ट करेगा और इफेक्ट करता ही है ये चीज़। सो पाँच मई को एग्ज़ाम होगा, एक महीना बाकी है अभी आपके लिए। एग्ज़ाम के बाद आप लोग का पाँच जून को आप लोग का रिजल्ट आएगा, जैसे कि आप लोग को पता है, और ज-, उसकी के जस्ट एक हफ्ते बाद आप लोग की काउंसलिंग एक्टिविटीज़ स्टार्ट हो जाती हैं।
नीट के अलावा जो अदर जो फॉर्म आते हैं, एम्स का फॉर्म, जिपमार का फॉर्म, एम्स का फॉर्म जिपमार का ख़त्म हो चुका है, जिपमार का भी फॉर्म अपना ऑन है। किसी स्टूडेंट्स को जिपमार का फॉर्म फिल करना है तो जिपमार का फॉर्म फिल कर सकते हैं। अगर कोई स्टूडेंट को लग रहा है कि वो नीट के एग्ज़ाम में लाइक गवर्नमेंट का स्कोर ला सकता है तो आप लोग के लिए जिपमार का भी फॉर्म फिल करना ज़रूरी है। उसके लिए हमने एक सेशन भी किया था, जिपमार के बारे में बताया था। आईपीयू इंद्रप्रस्थ यूनिवर्सिटी दिल्ली का, गुरु गोविंद सिंह यूनिवर्सिटी का भी एप्लीकेशन फॉर्म आ चुका है एक हफ़्ता पहले, उसका भी फॉर्म अवेलेबल है। अगर कोई स्टूडेंट इंटरेस्टेड हैं वहाँ से एमबीबीएस करने के लिए तो आप आईपीयू का फॉर्म को भी फिल कर सकते हो। और एमबीबीएस के साथ साथ जो आपके साइंस के अलाइड कोर्सेज होते हैं जैसे कि बीएमएस, बीएचएमएस, इस टाइप के कोर्सेज भी उसमें अवेलेबल रहते हैं, तो वहाँ का आप इसके लिए भी फॉर्म फिल कर सकते हो। बट फिर बात वही है कि लाइक गवर्नमेंट का फॉर्म है, आप देख के भरिए। अगर आपको लगता है कि आपका एक गवर्नमेंट का स्कोर आ रहा है समथिंग, अगर 500 या 500 से अबव का स्कोर आ रहा है तभी आप उस फॉर्म को फिल करिए। अदरवाइज़ अगर आपको लग रहा है कि आप प्रिपरेशन आपकी 200, 250, 300, 400 वाली है तो आपके लिए फॉर्म इंपॉर्टेंट नहीं है। जिस स्टूडेंट के लिए इंपॉर्टेंट है वही फिल करें। आईपीयू के बाद फ़िलहाल अभी अब कोई भी फॉर्म नहीं आएगा बीच में आपके एग्जामिनेशन से पहले। अब सीधे इसके बाद आपका 5 मई को एग्जामिनेशन होगा। अब यहाँ पे सभी स्टूडेंट्स के लिए उनका स्कोर, आपका जो भी स्कोर आएगा नीट के एग्ज़ाम में, वही आपका एडमिशन का बेस रहता है। आपकी स्कोर के आधार पे, आपके स्कोर के बेस पे ही आपकी काउंसलिंग होती है और जितना ऊपर का स्कोर होता है स्टूडेंट का उतने ज़्यादा उसके पास ऑप्शन होते हैं। जितना नीचे का स्कोर होगा आउट ऑफ 720 उतना आपके पास ऑप्शन कम होते हैं। So your like score is decide the score is the decider. आपका स्कोर डिसाइड करेगा कि आपको गवर्नमेंट कॉलेज मिलना है कि प्राइवेट कॉलेज मिलना है। और अगर प्राइवेट कॉलेज मिलना है तो लो फीस का कॉलेज में भी वही फॉर्मूला लगता है कि हर स्टूडेंट चाहता है कि लो फीस के कॉलेज में मिले, अच्छे कॉलेज में मिले। बट लो फीस के कॉलेज में जैसे आप चाहते हो वैसे पूरा इंडिया चाहता है, तो सारा ट्रैफिक उधर ही घूमता है। तो जितना जिसका स्कोर ज़्यादा होगा उसको ही चांस मिलेगा। बिकॉज आप देख रहे हो काफ़ी ज़्यादा स्टूडेंट्स हैं और seats, number of seats India में अगर हम एमबीबीएस की देखते हैं तो अभी भी लगभग साठ हज़ार के आसपास ही सीटें हैं, तो कंपटीशन लेवल ज़्यादा है। तो इस एग्ज़ाम के बाद आपका जो सेकंड राउंड का जो एग्ज़ाम होता है जहाँ पे आपकी लॉजिकल आपका टेस्ट होता है, एक तरह से लॉजिकल रीजनिंग के आपके ऊपर टेस्ट होता है, तो वो होता है आपकी काउंसलिंग। तो काउंसलिंग को भी अच्छे से समझना है कैसे हमारा होगा। एक जनरल एक आइडिया ले लेते हैं कि अगर कोई भी स्टूडेंट है उसको गवर्नमेंट कॉलेज से एजुकेशन करनी है तो एक तो जिस भी स्टेट से आपकी डोमिसाइल है, जो आपका डोमिसाइल का स्टेट है, वहाँ पे आपको 85 परसेंट सीटें, यानी कि फॉर एग्जांपल 100 सीटें हैं तो पचासी सीटें, 85 परसेंट सीटें आप अपने स्टेट पे करोगे। दूसरा आपका ऑल इंडिया कोटा की काउंसलिंग होती है जिसमें 15 परसेंट स्टेट के सारे स्टेट में, अगर आपको किसी अदर स्टेट में जाना है गवर्नमेंट कॉलेज से एमबीबीएस करने के लिए तो ऑल इंडिया कोटा की काउंसलिंग से जाना पड़ेगा। तो ऑल इंडिया कोटा की काउंसलिंग के लिए आप एक एवरेज कट ऑफ देख लो कि एवरेज नहीं लोवेस्ट कट ऑफ अगर आप लेके चलते हो तो दैट इज़ अराउंड 550, 550 के आसपास का आपका नंबर यहाँ पे आके ऑल इंडिया कोटा की काउंसलिंग ख़त्म हो जाती है। ठीक है, स्टार्ट होती है, जो भी आपका मैक्सिमम नंबर होता है वहीं से स्टार्ट होती है। जैसे लास्ट ईयर 697 था तो जो भी अपना आता है तो इस हिसाब से आपका ऊपर से स्टार्ट होता है, साढ़े पाँच सौ के आसपास गवर्नमेंट कॉलेज की रेस ऑल इंडिया कोटा से ख़त्म हो जाती है। स्टेट में सभी स्टेट की कट ऑफ अलग होते हैं। जैसे दिल्ली स्टेट का कट ऑफ 500 से थोड़ा सा ज़्यादा रहता है, 560, 565, राजस्थान का 550 के आसपास, हरियाणा का 550 के आसपास, उत्तर प्रदेश का 540 के आसपास कट ऑफ जाता है, वेस्ट बंगाल का भी आपका 535, 540 पे आसपास कट ऑफ जाएगा। अगर आप महाराष्ट्र से हो तो महाराष्ट्र का लगभग 510, 515 के आसपास का कट ऑफ जाता है। वेस्ट बंगाल का 480, 490 के आसपास कट ऑफ जाएगा। एमपी का अगर आप देखते हो तो एमपी का स्टेट का जो कट ऑफ है वही आपका 530, 535 की रेंज में जाएगा। तो सभी स्टेट के कट ऑफ आपके एक दूसरे से डिफरेंट रहता है। गुजरात का कट ऑफ आप लेके चल सकते हो कि 520, 510 नंबर गुजरात में सफिशिएंट रहेंगे। केरला का कट ऑफ काफ़ी ऊपर जाता है, केरला में आप लगभग 570 के आसपास लेके चल सकते हो। इस हिसाब से आपका स्टेट में जो कट ऑफ है ज़रूरी नहीं कि दूसरे की स्टेट में भी कट ऑफ है। इसलिए जो आपको इस समय में जो डाटा आपके पास मिलेगा, जो नॉलेज मिलेगी एक दूसरे से, वो आपको देखना है कि वो क्या, वो आपके लिए सही है कि गलत है। तो चीज़ों को सुनिए और उसके ऊपर रिएक्ट इम्प्लीमेंटेशन मत कीजिए तुरंत, चीज़ों को सुनिए, उसके बाद नंबर टू स्टेप है आप उसको ऑब्जर्व कीजिए, जो आपको साइंस सिखाती है, फिजिक्स सिखाती है, फिर उसके ऊपर कुछ आप एक्शन लीजिएगा, जिससे जो हर साल काफ़ी ज़्यादा पेरेंट्स को प्रॉब्लम होती है, गलत काउंसलिंग करते हैं, पेनल्टीज़ लगती है, सीट नहीं मिलती है, चीट्स होते हैं काफ़ी ज़्यादा लोगों के साथ, इनसे आप बचोगे। ठीक है, एडमिशन लेने के लिए एक ही मात्र आपका जो रास्ता है, the only and the single route, that is government conducted online counselling activities. कहीं कहीं पे ऑफलाइन काउंसलिंग होती है, बट अगर मेजरली देखते हैं तो 98% से ज़्यादा आपकी Online Counseling ही होती है। तो counselling is the only way to take the admission in the medical programs in India in 2019, whether that is MBBS, BDS, BAMS, BHMS, BUMS, BSLP, BPTH, whatsoever. ठीक है, कोई भी ऐसा कोर्स नहीं। आज की डेट में BNYS में भी आप एडमिशन लेने जा रहे हो तो नीट कंपलसरी सबके लिए कर दिया है। तो NEET is the main exam. तो हर स्टूडेंट्स के लिए, सबके लिए अलग अलग चीज़ है। वेटनरी, कोई वेटनरी के लिए प्लान कर रहा है, सबके लिए कर रहे हैं। तो पहली चीज़ ये समझ लेनी कि अगर आपने नीट का एग्ज़ाम में नहीं बैठ रहे हो तो फिलहाल आप अभी एडमिशन के लिए एलिजिबल नहीं हो। कुछ ऐसे एलाइड कोर्सेज होते हैं जिसके लिए बाद में गवर्नमेंट ऑर्डर कर देती है। अगर नीट के स्टूडेंट कम पढ़ते हैं और सीटें ज़्यादा रहती हैं तो गवर्नमेंट के ऑर्डर्स बाद में आ जाते हैं, बट वो होते हैं आपके अक्टूबर में डिक्लेरेशन आते हैं स्टेट गवर्नमेंट की तरफ से। But as of now without NEET nothing is possible and without counselling anything is not possible. Colleges don't have the right to provide you the seat. Colleges के पास राइट्स नहीं है पहले की तरह कि वो आपको डायरेक्ट सीट दे सके, आपको काउंसलिंग से होके ही जाना है। तो जैसे आपका एनटीए आपका एग्ज़ाम करा रहा है, वैसे ही आपका MCC medical counselling committee central की काउंसलिंग कराएगा और सभी स्टेट की जो DMEs होती है, डायरेक्टर मेडिकल एजुकेशन, वो आपके स्टेट की काउंसलिंग कराएँगे। वही फीस डिसाइड करते हैं एमसीआई के अंदर में, DGHS के अंदर में, MUFHS के अंदर में, एम यू एफ एच एस के अंदर में, और उसके बाद वही आपकी Online Counseling कराते हैं। वो आपको एक अलॉटमेंट लेटर देते हैं जिसको आवंटन लेटर देते हैं, यानी कि आपको कॉलेज वही अलॉट कर रहे हैं। उसके बाद आप जा रहे हो कॉलेज में सिर्फ टू सबमिट द फीसेस। तो जो काफ़ी जो आपके पास कॉल वॉल से आप लोग जो प्रॉब्लम में होता है, चीज़ों को समझिए। लास्ट ईयर के बाद देखिए कि पिछले साल इंडिया में एडमिशन कैसे हुए थे 2018 में, तो आपको चीज़ें सही से समझ में आएंगी कि what is the right way. अब ये तो हो गया काउंसलिंग कैसे करनी है। तो काउंसलिंग सभी बच्चों के लिए अलग होगी। आप दूसरा बच्चा क्या कर रहा है, ज़रूरी नहीं कि वो रूल आपके ऊपर अप्लाई हो। आपका स्कोर और आपका स्टेट ये आपका डिसाइड करता है कि आपको कौन सी काउंसलिंग करनी है और कैसे आपको सीट लेनी है। कई बार ऐसा होता है कि हर बच्चा चाहता है कि अगर प्राइवेट कॉलेज की बात कर रहे हैं तो हम मणिपाल में पढ़ लें, हम सभी मणिपाल में पढ़ना चाहते हैं, ज़्यादातर जो आप स्टूडेंट की जो लॉबी है। बट मणिपाल में सिर्फ चाहने से एडमिशन नहीं मिलेगा, your score is the decider. अगर आपके पास स्कोर है 500 के आसपास का स्कोर या 500 से ज़्यादा, तो बिल्कुल आपको कोई नहीं रोक सकता, आप काउंसलिंग से मणिपाल में जा सकते हो। बट अगर आप 400 का सवा चार सौ का स्कोर ला के आप सोच रहे हो कि मैं मणिपाल में चला जाऊंगा या इसी रेंज के कोई और कॉलेज में चला जाऊंगा, तो वो चीज़ गलत है। तो आपने यहाँ पे काउंसलिंग को ख़राब करो, आपको जानना चाहिए कि मेरा जो स्कोर है, मेरे स्कोर पे मुझे क्या मिल सकता है, उस हिसाब से आपको प्रोसेस करना है। तो होपफुली आपको समझ में आ रहा होगा कि काउंसलिंग कैसे होती है। इसलिए EduACS आपका एक काउंसलिंग प्लेटफॉर्म है नीट के सारे कोर्सेज़ के लिए। तो अगर स्टूडेंट को प्रॉब्लम आ रही है तो आप हमसे कंसिडर कर सकते हो इसके लिए। बाकी अब लास्ट का एक मंथ है फ्रेंड, इसमें जो भी आप एडिशनल करते हो, मैक्सिमम जो करने का टाइम था वो तो फिनिश हो चुका है, ये तो एक रिवीजन का टाइम होता है। बट हर टाइप का बच्चा है, सबके अलग-अलग लैंडमार्क्स हैं। कोई बीडीएस के लिए जा रहा है, कोई बीएमएस के लिए जा रहा है, कोई एमबीबीएस के गवर्नमेंट कॉलेज के लिए प्रिपरेशन कर रहा है, कोई एम्स के लिए प्रिपरेशन कर रहा है, कोई टॉप गवर्नमेंट कॉलेज के लिए प्रिपरेशन कर रहा है, कोई डीम्ड यूनिवर्सिटी में के लिए प्रिपरेशन कर रहा है, कोई प्राइवेट कॉलेज के लिए प्रिपरेशन कर रहा है। सबका एम अलग है, हर आदमी की सोच अलग है, बिकॉज सब आदमी की फैमिलीज़ अलग है, सबका लाइक मॉनेटरी कंडीशन अलग है। आप सब, आप लोग का स्कोर अलग आएगा, आप लोग की प्रिपरेशन अलग है, बुक सबके पास कॉमन है, ठीक है। जो आपके पास एनसीईआरटी का जो सिलेबस है, जो बुक्स है, वो कंटेंट है, वो तो सब मैक्सिमम सभी के लो-, लोगों के पास है। बट जिसके पास ज़्यादा नॉलेज है, और ज़्यादा नॉलेज क्या है, जिसने चीज़ों को ज़्यादा अच्छे से समझा, इस टाइम को अच्छे से यूटिलाइज़ किया, चीज़ों को अपना फोकस बाहर की दुनिया से हटा के अपने, अ, गोल में लगाया, जो आपका गोल है मिशन नीट 2019 उसमें लगाया, उनका बट ऑब्वियस सी बात है रिज़ल्ट अच्छा जाएगा बात और उन लोग को अच्छे कॉलेज का मौका मिलेगा। तो ये जो बचा हुआ मुट्ठी भर का जो समय बचा है आपके पास <clears throat> लगभग एक महीना पैंतीस दिन का, इसको जितना ज़्यादा आप यूटिलाइज़ कर सकते हो, ये जो आपका टाइम है यही आपकी एनर्जी है, तो इस टाइम में को जितना अच्छा यूटिलाइज़ कर सकते हो वह आपके लिए फ़ायदेमंद होगा। बिकॉज आफ्टर एग्ज़ाम हम चीज़ों को बोलते हैं और कर्स करते हैं कि एग्ज़ाम पेपर टफ था, ऐसा था, वैसा था, ये चीज़ टफ थी, बट वही बच्चा बोलता है फ्रेंड्स, आप भी अच्छी तरह से समझ सकते हो कि जिसको नहीं आता है वही बोल सकता है कि चीज़ टफ थी, जिसको आता है उसने तो सॉल्व कर लिया तो वो कभी नहीं बोलेगा। और आता कैसे है उसको, ऐसा नहीं है कि वो पैदा ही हुआ था वो सब चीज़ जान के, उसने भी आके आप ही लोग के बीच में सीखा। और कैसे सीख पाया वो? उस अपने उसका फोकस लेवल ज़्यादा था, उसका फोकस सीधा था अपने बुक की तरफ, बाकी के थॉट्स उसको परेशान नहीं कर रहे थे। ठीक है, तो अपने फोकस को बढ़ाइए, कंसंट्रेट कीजिए, लोगों की बातों को ज़्यादा नहीं सुनना है, ज़्यादा उससे एक्साइटेड नहीं होना है। लाइफ में सभी लोगों को सक्सेसफुल लोग पसंद है, आप हो, आप भी क्यों ना हो और कोई भी हो सोसाइटी में, सक्सेसफुल लोगों को सभी लोग पसंद करते हैं। अनसक्सेसफुल लोगों को लोगों के पास बहुत टाइम है, टाइम पास करने के लिए मजाक उड़ाते रहते हैं, डीमोटिवेट करते रहते हैं, कर्स करते रहते हैं। तो सक्सेसफुल तो बनना ही है माय डियर फ्रेंड्स, ठीक है। और सक्सेसफुल बनने के लिए एक ही चीज़ है, जितना आपके पास अच्छी नॉलेज है और नॉलेज के बाद स्मार्ट एंड ब्यूटीफुल इम्प्लीमेंटेशन जितना आप करते हो, यही एक सक्सेस की चाबी है। फाइन, तो इस टाइम को अच्छे से यूटिलाइज़ कीजिए, अच्छे से प्रिपरेशन कीजिए, समझिए चीज़ों को। सिलेबस आपका हो गया है तो रिवीजन कीजिए, मॉक टेस्ट दे रहे हैं और मॉक टेस्ट में जहाँ पे आपकी जो मिस्टेक्स हो रही हैं उसके ऊपर रिसर्च कीजिए, उसको समझिए कि क्या कॉन्सेप्ट है, कहाँ पे लैकिंग हो रही, क्या रहा है, और टाइम स्पीड के ऊपर थोड़ा सा ध्यान दीजिए। काफ़ी लोगों को आता है लेकिन टाइम स्पीड की वजह से उनका काफ़ी सेक्शन छूट जाता है। तो टाइम स्पीड के ऊपर आपको ध्यान देना है और टाइम स्पीड को आप कैसे ध्यान देंगे, अपने साथ फेयर होके, ईमानदार होके, टाइम ले, वॉच लेके बैठिए, टाइम लगाइए, टाइमर लगाइए, पेपर सॉल्व कीजिए और अपने आप को ऐसे ही रखिए जैसे आप एग्जामिनेशन हॉल में हैं। यहाँ पे आपके साथ कोई सख्ती नहीं करेगा, बट आपको पता है कि यहाँ पे आप चीटिंग करोगे तो अपने साथ ही चीटिंग करोगे। तो आप अगर ये जो, जो, जो चीज़ आप 5 मई को करोगे, उससे पहले अगर वो आपने 10-12 बार कर लिया, यानी कि डिसिप्लिन से अगर आप 3 घंटे बैठ के आपने करना स्टार्ट कर लिया, तो इससे आपकी स्पीड पे भी इम्प्रोवाइजेशन आएगा, अंदर से थोड़ा सा फियर फैक्टर भी भागेगा आपका कि एग्जामिनेशन हॉल में क्या होगा, और थोड़ा सा स्मूथनेस आपके लिए अंदर आएगी। बाकी ये साइंस है, साइंस में जो साइंटिफिक वे से सोचता है, जिसका सोचने का तरीका ही ऐसा है साइंटिफिक वे का कि लॉजिक, लॉजिक लगाता है हर चीज़ के पीछे में। कोई बोलता है कि ऐसा है तो उसको ऐसा मान ही नहीं लेता है कि ऐसा है, अच्छा ऐसा है तो ऐसा क्यों है, वो जानने की कोशिश करता है। साइंस यही होती है कि चीज़ों को उजागर करती है, रोशनी डालती है उसके ऊपर, इनलाइटेंड करती है चीज़ों को। तो इस तरह से एक साइंस के स्टूडेंट को भी सोचना चाहिए। ज़रूरी नहीं है कि जैसे सोसाइटी में अदर लोग सोचते हैं आपका भी लाइफ स्टाइल वैसा हो, बिकॉज आपने जो अपना गोल बनाया है, जो आपने विज़न बनाया है, जो आपका जो लक्ष्य है, जो आपका मोटो है, जो आपकी लाइफ है, वो आपने साइंस को दे दी है। तो आपका एक तरीका भी वैसा होना चाहिए। अगर आपको लग रहा है कि लाइक इस बार आपको डाउट लग रहा है कि ठीक है कि हो सकता है एग्जाम में मैं नहीं निकल पाऊँ, अगर आपने कुछ टारगेट करके रखा है गवर्नमेंट के लिए, तो कोई बात नहीं, आपके पास अनलिमिटेड टाइम है इस लाइफ में, लेकिन कुछ अच्छा करने के लिए टाइम लगता ही है। जल्दबाजी में कभी भी कुछ अच्छा काम हो नहीं सकता है। तो आप 2020 के लिए प्रिपरेशन कीजिए, बट आप अपने साथ फेयर रहिए, पूरी तरह से ईमानदार रहिए कि मैं अपना फोकस इधर लगाऊंगा तो ही हमको इधर से कुछ मिलेगा। अगर मैं अपना फोकस इधर लगा रहा हूँ या इधर लगा रहा हूँ या इधर लगा रहा हूँ तो मुझे कुछ नहीं मिलेगा। मैं आपसे बात कर रहा हूँ, सेशन दे रहा हूँ, मैं आपकी तरफ देख के बात कर रहा हूँ, तो आप लोग थोड़ा सा हमको सुन रहे हो, समझ रहे हो। मैं इधर देख के आपसे बात करूँगा या इधर देख के बात करूँगा तो मेरे दांत में मेरे माइंड में अलग अलग चीज़ें आएंगी। तो ये फोकस, बहुत सी चीज़ें हम अट्रैक्ट होते हैं, फैसिनेटेड होते हैं बहुत सी चीज़ें में। लाइफ ऐसी है हमारी, और ये आपका जो आपकी यूथ है, आपका लाइक एज भी ऐसी होती है, काफ़ी एक्साइटेड होता है। इसके बीच में कंसंट्रेशन लगाना तो लाइक चीज़ लाइक फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी से थोड़ा सा इंटरेस्ट होना चाहिए। और इंटरेस्ट कैसे बनेगा, एक रीज़न होना चाहिए, ठीक है। काफ़ी लोग विज़न तो बना लेते हैं, लेकिन विज़न के पीछे रीज़न नहीं बनाते हैं कि मैं डॉक्टर बनना चाहता हूँ, लेकिन क्यों बनना चाहता हूँ, किसके लिए बनना चाहता हूँ। एक तो जनरल सी बात होती है कि मैं मम्मी डैडी को खुशी मिलेगी, मुझे अच्छा लगेगा, मुझे सोसाइटी में फेम मिलेगा, ये तो कॉमन सी चीज़ है। लेकिन एक रीज़न होता है। रीज़न मीन्स कि लाइक अगर वो नहीं मिलेगा तो लाइफ बर्बाद हो जाएगी। तो एक रीज़न होना चाहिए सॉलिड लाइफ के पीछे कि ये करना है तो क्यों करना है और यही क्यों करना है, क्योंकि लाइफ में बहुत से चीज़ें हैं। अगर आप अट्रैक्ट हो गए कि लाइक ये करने के बाद लाइक हमको काफ़ी फेम मिलता है, काफ़ी रिस्पेक्ट मिलती है, काफ़ी लाइक मॉनेटरी लेवल से पैसा वैसा काफ़ी अच्छा हम कमा लेते हैं, तो अगर आपका विज़न यही है कि आप पैसे को देख के और फेम को देख के एम बी बी एस कर रहे हो, तो पैसा और फेम आपको कहीं पे भी दिखेगा तो आप उसके पीछे भाग जाओगे। मेरे कहने का मतलब आप समझो कि अगर आपको कोई और जॉब में या कोई और बिजनेस में या किसी और चीज़ के अंदर आपको दिख रहा है कि इसको करने से भी बहुत पैसा मिल सकता है और इसको करने से भी बहुत इज्जत मिल सकती है, तो आपका अट्रैक्शन उधर भाग जाएगा। ये बहुत लॉजिकल सी बात है, बिकॉज आपने एम बी बी एस को पकड़ा ही इसलिए था या इस साइंस के डिपार्टमेंट को पकड़ा इसलिए था बिकॉज आपको चाहिए था पैसा और लाइक शोहरत। तो वो चीज़ अगर आपको कहीं और से मिलेगी, इसलिए भी बोल रहे कि कुछ सॉलिड रीज़न होना चाहिए। तो कुछ जो स्टूडेंट्स होते हैं जो टॉप करते हैं, जिनसे हम लोग का इंटरेक्शन होता है, तो उनके पास एक जेन्युइन रीज़न होता है। तो जेन्युइन रीज़न को बनाइए, इस महीने को अच्छे से यूटिलाइज़ कीजिए, बिकॉज जब आप प्राइवेट की काउंसलिंग करोगे या गवर्नमेंट की काउंसलिंग करोगे तो एक एक नंबर, पाँच पाँच नंबर, दस दस नंबर काफ़ी ज़्यादा डिसाइडर होते हैं। बच्चों को एक एक नंबर से गवर्नमेंट कॉलेज छूट जाता है। तो इन सब चीज़ों पे काफ़ी ध्यान से दीजिए। क्वेश्चन पेपर हम समझ जब पढ़ते हैं तो काफ़ी थोड़ा सा अंदर से डरे भी रहते हैं, एक प्रेशर भी रहता है कि क्या रिजल्ट आएगा, इसलिए बोलते हैं कि लाइक काम कीजिए, आगे के बारे में मत सोचिए, फुल इंटरेस्ट से कीजिए। तो कभी भी क्वेश्चन पेपर्स को देखिए तो पेन टू पेन मार्किंग, ठीक है, यानी कि कोई चीज़ को पढ़ रहे हैं, लाइन को पढ़ रहे हैं, so like we are reading like this, तो इससे क्या है कि कोई वर्ड छूट नहीं जाए। कई बार ऐसा होता है कि कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ येस छूट जाता है या नो छूट जाता है, तो हम क्वेश्चन का पूरा हाँ, तरीका ही बदल देते हैं। एक टिप देता हूँ आपको कि ये आपको पता होगा कि लाइक एम डी एन बी ने भी बोला था कि इस बार का पेपर थोड़ा सा साइंटिफिक होगा। तो साइंटिफिक के ऊपर मैंने एक सेशन बनाया था, आप लोगों को समझाने की कोशिश करी थी। तो लॉजिकल होगा, साइंटिफिक को जो नॉर्मल भाषा में बोलते हैं थोड़ा सा तर्क होंगे उसमें, थोड़ा सा लॉजिकल पेपर होगा। तो कभी भी इसको समझने के लिए आपको क्या करना है कि क्वेश्चन को समझना है। अगर आप क्वेश्चन को अच्छे से समझ गए तो आंसर आपको ईजिली मिल जाता है। कई बार हम जल्दबाजी में होते हैं आंसर देने की, और आंसर देने की जल्दबाजी में हम क्वेश्चन को सही से समझ ही नहीं पाते हैं या पढ़ने में गलती कर देते हैं। तो क्वेश्चन को अच्छे से पहले आप समझ लो, आंसर आपको फिफ्टी परसेंट तो आपको आंसर अंदर से ऐसे ही मिल जाएगा।
क्वेश्चन की हम लैंग्वेज नहीं समझ पाते हैं, क्वेश्चन का तरीका नहीं पूछ पाते हैं और इंटरव्यूअर हमसे क्या पूछना चाह रहा है वो आंसर हमारे पास रहता है, लेकिन राइट टाइम पे क्लिक नहीं हो, पा, हो पाता है, बिकॉज आपको पास डर है कि तीन घंटे की बेल बज ना जाए, मेरा साल मिस हो ना जाए। फाइन, सो बिल्कुल चिल बिल होके जाइए। एग्ज़ाम है, नहीं हुआ कोई बात नहीं, मुझे ही करना है, नेक्स्ट ईयर कर लूँगा। एक नहीं हुआ तो क्यों नहीं होगा, कुछ ना कुछ मेरी कमी होगी तभी नहीं होगा। फाइन, अगर हमारे अंदर ही कुछ कमी होगी तभी हमको नहीं मिलेगा, अगर हमारे अंदर कमी नहीं होती तो बिल्कुल मिल जाएगा। सो हमारे अंदर कमी है, हमको देखना है कहाँ पे कमी है, उस कमी को सुधार लेना है। यही बन डॉक्टर बनने के बाद भी आप काम करोगे, पेशेंट आपके पास आएंगे, आप सबसे पहले उनको डायग्नोज करोगे क्या प्रॉब्लम है, आप ये जानने की कोशिश करोगे। आप ऐसे देख रहे हो तो समझ में आता है, उसके बाद आप एक्सरेज एम आर आईज करते हो, ठीक है, टेस्ट कराते हो डॉक्टर्स, उसके बाद उनको समझ में आता है कि okay what is the real problem, फिर आप उसका सॉल्यूशन देते हो, फिर आप उसको मेडिटेट करते हो, मेडिसिन देते हो। यही आप फॉर्मूला आपको अपने साथ करना है। डॉक्टर आप बन गए हो तो फिर डॉक्टर जैसा सोचो, अगर आपको डॉक्टर बनना है कि मैं नहीं कर पा रहा हूँ तो किस डिपार्टमेंट में क्या कमी है, पहले कमी आपने जिस दिन ढूंढ ली, आंसर आपको ऑटोमेटिक मिल जाएगा। और क्वेश्चन की लैंग्वेज में कई बार ऐसा होता है कि जो हमारी नॉर्मल स्पीकिंग लैंग्वेज होती है, हर स्टेट की अलग अलग लैंग्वेज है, तो जो भी आपके फैमिली में जो लैंग्वेज में लोग बात करते हैं, ठीक है, वो आपकी एक बेसिक लैंग्वेज होती है। फॉर एग्जांपल अगर आप इसको थोड़ा साइंटिफिक से अगर हम आपको समझाने की कोशिश करते हैं, आई होपफुली टाइम बहुत ज़्यादा हो गया, थोड़ा सा पाँच मिनट का और टाइम लूँगा आपसे, कि चीज़ों को लाइक अपनी जो भी आपकी नॉर्मल जिसके ऊपर आपकी कमांड हो, इसको समझना है तो एक तरीका समझो। आप लोग जब भी सोते हो तो आप जब आप ड्रीम्स देखते हो, सपने देखते हो, तो उसमें भी आप लैंग्वेज का इस्तेमाल करते हो, सुनते हो, तो हमेशा आपने कभी भी ड्रीम्स एक ही लैंग्वेज में देखते होगे, ऐसा होता है। और उसी लैंग्वेज में देखते हो जो आपकी रूट लेवल की लैंग्वेज है, जो आपने बचपन से सीखी है, तो उस लैंग्वेज में क्वेश्चन को हमेशा कन्वर्ट किया करो। इससे क्या है कि लाइक आप पहले समझो कि क्या पूछा इंटरव्यूअर, इस चीज़ को आप देखो, लास्ट के एक महीने को अच्छे से यूटिलाइज करो और उसके बाद आपका स्कोर डिसाइडेड होगा, एडमिशन मिल जाएगा एलिजिबल वालों को अगर सही से आप काउंसलिंग करते हो। और बहुत से और कोर्स हैं, अगर आपका अच्छा स्कोर नहीं भी आ रहा है, एवरेज स्कोर आ रहा है, आप देख रहे हो प्राइवेट कॉलेज की फ़ीस बहुत ज़्यादा है, तो ज़रूरी नहीं है कि आप एम बी बी एस करो। आपके पास बी एम एस का ऑप्शन है, बी एच एम एस का, बी एस एल पी का, बी एन वाई एस का, बी डी एस का, there are lot of option for you. और ऐसा कभी मत सोचा कि कि लाइक अगर मैं एम बी बी एस नहीं कर पाया और मैं दूसरा कोर्स कर रहा हूँ तो मुझे इससे सक्सेस नहीं मिलेगी। यहाँ पे एक्चुअली थोड़ी सी सोच में कमी है। जब भी हम सोच रहे हैं कि हम दूसरा कोर्स करेंगे तो उसमें कमी है, उसमें हमको उतनी सक्सेस नहीं मिलेगी, नहीं, ये चीज़ ही गलत है। कोर्स के अंदर दम नहीं, कोर्स एक केवल एक ऑब्जेक्ट है, सब्जेक्ट आप हो। अगर आपके अंदर दम है, अगर आपके अंदर पैशनेशन है और आपके अंदर खुद के अंदर का कॉन्फिडेंस है, तो आप एम बी बी एस करो, चाहे बी डी एस करो, चाहे बी एन वाई एस करो, सबके अंदर स्कोप है। अगर मार्केट में बी एम एस के करके काफ़ी लोग स्ट्रगल कर रहे हैं, तो बी एम एस करके काफ़ी लोग काफ़ी बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल भी हैं। तो अगर आपको सक्सेसफुल बनना है तो सक-, हमेशा सक्सेसफुल लोगों को देखिए, ठीक है। हारे हुए लोगों को देखोगे तो आप भी हारोगे, ठीक है।
तो ये सब चीज़ें हैं, इसलिए बोलते हैं कि जब भी आप सोसाइटी में जाते हो तो जहाँ पे बैठ रहे हो, क्या चीज़ें सुन रहे हो, ये बहुत ज़्यादा आपके ऊपर इम्पैक्ट डालता है। तो पॉजिटिविटी, अच्छी चीज़ें देखिए, अच्छे वीडियोस देखिए, अच्छे लेक्चर्स देखिए, अच्छी बुक्स पढ़िए, अच्छे लोगों के साथ बढ़िए, फिल्टर करना है अपने आप को। जैसे आप शॉपिंग भी करने जाते हो, कोई सामान खरीदते हो तो अच्छी अच्छी चीज़ें देखते हो ना, तो वैसे हम कहाँ पे बैठ रहे हैं, क्या सुन रहे हैं, तो जो डाटा हमारे माइंड के अंदर आ रहा है वही हमको आपको बना रहा है। तो always try, try to pluck out the positive thing from the market that will nourish you, और जो आप आपका माइंड नॉरिश होगा और आप अच्छा कुछ कर पाओगे लाइफ में। So all the very best for your NEET examination, it is up to you only. Exam के बाद आपको ब्लेम नहीं करना है। अभी भी एक महीने का टाइम है, एक महीने में ये लास्ट टाइम है, लास्ट ओवर में जैसे बहुत कुछ चेंज हो सकता है, तो लास्ट महीना भी बहुत कुछ चेंज कर सकता है। मैं आपको ये नहीं बताऊंगा जैसे सब लोग अलग-अलग बताते हैं कि ये करिए, वो करिए, ऐसे करिए, वैसे करिए, इतने घंटे करिए, उतने करे, घंटे करिए। बस मैं आपको शॉर्ट में इसका निचोड़ ये बताता हूँ कि जो भी करिए ईमानदारी से करिए, because जो आप आज करोगे उसी का रिजल्ट आपको कल मिलेगा और वही रिजल्ट से आप अपनी लाइफ को बनाओगे। सो यहाँ पे you are making yourself, and if you are making yourself so you have to be fair with it. आपको इसमें ईमानदार बनना पड़ेगा, आपको अपने आप को एक खूबसूरत और एक ब्यूटीफुल इंसान बनाना है। और उसके लिए एक नॉर्मल सा फंडा देखो कि जैसे हम लोग नॉर्मल चाय वाय पीते हैं, तो सपोज़ कर लो कि ये इसके अंदर मैंने थोड़ा सा वाटर डाल दिया, इसके अंदर मैंने थोड़ा सा जो भी चाय में डालते हैं लाइक वाटर डाल दिया, दूध डाल दिया, चाय पत्ती डाल दी, शुगर डाल दिया और मैंने किसी को दे दिया, तो वो इसको ऐसे नहीं पी सकता, वो सब चीज़ें अलग रहेंगी, प्रॉब्लम करेगा, ठीक है। ऐसे ही अगर आपने बुक ले लिया, कॉपी ले लिया, नोट्स ले लिया, कोचिंग ले लिया, तो उससे आपको सक्सेस नहीं मिलेगी। चाय को टेस्टी बनने के लिए ये सबको डाइल्यूट होना ज़रूरी है, इसलिए इसको पकाना ज़रूरी है, नीचे से आग देना ज़रूरी है, ठीक है। ऐसे ही आपके पास जो आपकी जो बुक्स में जो सामने कुछ है वो आपके अंदर जाने के लिए आपको अपने को पकाना ज़रूरी है, अपने आप को हीट देना ज़रूरी है। और हीट का कहने का मतलब यह है कि हीट का मतलब हो गया कि योर लेबर, योर मेहनत, ठीक है। तो आप जितनी मेहनत करोगे, जितना अपने आप को पकाओगे, उतने सक्सेसफुल ऑटोमेटिक बन जाओगे। Fine, this is how you have to approach for your exam. After that you have to go for the counseling activities. In the counseling part we are the expert, we are the professional for the NEET counseling for the various <coughs> medical courses. So अगर आपको counseling में कोई प्रॉब्लम आ रही है, you can call us, contact us, we, we will definitely help you out. और आपको counseling के थ्रू आपको अच्छे कोर्सेज में जहाँ पे सीट मिल सकती है वहाँ पे आपको सीट मिलेगी। बट इसके लिए लाइक एग्ज़ाम के बाद काउंसलिंग के टाइम पे स्टूडेंट से इंटरेक्शन नहीं हो पाता है, बिकॉज उस समय हम काफ़ी काउंसलिंग एक्टिविटीज़ में बिजी रहते हैं। सो अगर आप EduACS से पहले कांटेक्ट करते हो, पहले रजिस्टर्ड होते हो, तो हमारे और आपके लिए दोनों भी के लिए एक ऑर्गेनाइज वे में हम आगे जा, जा सकते हैं। So all the very best for your exam and best of luck से ज़्यादा खुद पे भरोसा रखिए कि मुझे कोई ऑल द बेस्ट नहीं भी बोलता है ना, सोच ऐसी होनी चाहिए। तो मैं, मुझे पता है कि लाइक मेरी प्रिपरेशन ऐसी है कि मैं कुछ कर दूंगा लाइफ में। सो इस लास्ट एक महीने को आपको कैसे यूज़ करना है आप खुद डिसाइड करो। अब मैं आपको नहीं बताऊंगा कि लाइक आप कितना करो, कैसे करो, कितने घंटे पढ़ो, कैसे क्या करो, लेकिन करो और फेयरनेस से करो। और एग्ज़ाम के बाद रिपोर्ट आपको खुद अपने आप को करना है कि यार मुझे हो पाया तो मेरी वजह से हो पाया, नहीं हो पाया तो मेरी वजह से नहीं हो पाया, अब मैं आगे से करूँगा। Fine, always be positive. Life में कुछ भी हो जाए, we don't have to give up in my life. This is how you have to approach for exam. Thank you very much friends for giving your valuable time. Keep smiling, keep studying hard and keep understanding the things very well. Thank you friends.